हेलो दोस्तों, कैसे सब आप लोग? मैं ANSHUL SIR आज आपके अपने इस सेशन में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। जैसा कि बेटा आप सब लोगों को पता है कि RAILWAY ALP की वैकेंसी जल्दी आने वाली है। RAILWAY ALP मतलब assistant loco pilot and technician. तो ये वो बच्चे हैं जो कि रेलवे लोको पायलट की तैयारी करने वाले, जिन्होंने ITI, Diploma, B.Tech या बीएससी किया हुआ है। तो भिन्न भिन्न जो डिग्री है, चाहे आपके कोर्सेज हैं, आपके पास जो एलिजिबिलिटी है, उनके अकॉर्डिंग आप ALP एंड TECHNICIAN की तैयारी कर पा रहे हैं। तो बेटा आपके लिए हमने एक बेहतरीन सीरीज स्टार्ट की हुई है रेलवे लोको पायलट के लिए मैथमेटिक्स की, जहां मैथमेटिक्स का आज का हमारा टॉपिक है, टॉपिक का नाम है रेशियो एंड Proportion, मतलब अनुपात एंड समानुपात। अनुपात समानुपात के कई सारे क्वेश्चंस हमने लास्ट सेशन में कवर किए थे। आज इस सेशन में कुछ मजेदार क्वेश्चन और कवर करेंगे नई टेक्निक नई ट्रिक्स के साथ। तो फटाफट तैयार हो जाइए और फिर करते हैं हम आज का सेशन स्टार्ट। तो आज के सेशन का पहला और सबसे प्यारा क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन क्या है, पहले आप क्वेश्चन को पढ़िए। क्वेश्चन को जब आप आराम से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन के अंदर साफ साफ मेंशन है कि क्या मेंशन है कि एक वस्तु के निर्माण के घटकों की सामग्री, मजदूरी और ऊपरी खर्च, और ऊपरी खर्च। देखो एक तो लिख रखा है सामग्री घटक, एक घटक के बाद में लिख रखा है सामग्री, और एक उसके बाद में लिख रखा है आपकी मजदूरी। अच्छा घटक साम अच्छा उसके घटक सामग्री, मजदूरी और ऊपरी खर्च। ओके, तीन डेटा दे रखे हैं। घटक को तीन भागों में तोड़ा गया है, सामग्री, मजदूरी और ऊपरी खर्च, जिसको अपन बोल देंगे एक्स्ट्रा एक्सपेंसेज। अब ये जो खर्चे हैं वो आपको बोला गया है कि चार, तीन और दो के अनुपात में यदि आपका रॉ मटेरियल चार रुपए आएगा तो तीन रुपए उसमें काम करने वाले लेंगे और दो रुपए का आपका ट्रांसपोर्टेशन का या पैकिंग का कोई भी खर्चा है, जिसको हमने बोला एक ऊपरी खर्च है। ठीक है, तो पहला पॉइंट तो आपका ये क्लियर हुआ। यदि इसमें मजदूरी की लागत पैंतालीस रुपए रही हो, अब हमारे अकॉर्डिंग मजदूरी की जो लागत है वो बेटा है तीन यूनिट, और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वो मजदूरी की जो लागत है वो बेटा है आपकी पैंतालीस रुपए। तो क्वेश्चन ने बोला कि तीन यूनिट जो है वो आपके साफ साफ बोला है कितने रुपए के बराबर है, पैंतालीस रुपए के बराबर। तीन यूनिट आपके पैंतालीस रुपए के बराबर है, तो एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी, एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी, पैंतालीस में आप तीन का भाग दो, एक यूनिट की वैल्यू पंद्रह रुपए होगी। एक यूनिट की वैल्यू पंद्रह रुपए होगी। अब आप आगे बढ़ो, उस वस्तु की कुल लागत ज्ञात कीजिए, यदि वह वस्तु रुपए 180 में बेची जाए तो बताओ उससे होने वाला लाभ भी ज्ञात कीजिए। अब उसने बोला सेलिंग प्राइस 180, पहले लागत तो निकालो। अब भाई जब आप टोटल लागत निकालोगे तो यहां से आपकी टोटल लागत आएगी। टोटल आपकी लागत की आप जब बात करेंगे टोटल एक्सपेंसेस, तो चार प्लस तीन प्लस दो, चार तीन सात और दो नौ, तो नौ यूनिट की जब आप वैल्यू निकालेंगे तो भैया नौ इंटू आप करेंगे पंद्रह, पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस रुपए। एक सौ पैंतीस रुपए आपकी उस वस्तु की कॉस्ट प्राइस है, जबकि उस वस्तु की जो सेलिंग प्राइस है वो आपकी एक सौ अस्सी रुपए है। तो आपसे क्वेश्चन ने बोला कि होने वाला लाभ ज्ञात कीजिए, और लाभ भी आपका इसने दे रखा है परसेंटेज में, कोई बात नहीं। तो देखो आप जब प्रॉफिट की बात करेंगे दोस्तों, प्रॉफिट आपका आएगा 180 माइनस 135 इक्वल टू 45 रुपीज। आप 45 रुपीज की फॉर्म में पूछता तो आपका 45 ही आंसर आता, बट इसने डेटा पूछा परसेंटेज की फॉर्म में ऑप्शन दे रखा है। तो बेटा जब परसेंटेज की फॉर्म में आप निकालोगे तो आप लिखोगे 45 डिवाइड बाय 135 इंटू 100, मल्टीप्लाई करते हैं, 45 दिया 135 और 100 बटे तीन का मतलब है तैंतीस सही एक बटे तीन, और तैंतीस सही एक बटे तीन आपके कौन से ऑप्शन में, आपके डी ऑप्शन में। तो D option is the right. तो इस प्रकार आपके इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो डी है। तो डी जिन भी बच्चों का आ रहा है वो एकदम सही है। मनीषा अवस्थी बिल्कुल डी आंसर, डी आंसर एकदम सही है। बाकी लोग आंसर दें, डी आंसर जितने भी लोगों का आ रहा है एकदम सही आंसर है, डी इज द राइट. चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई कीजिए आप। एक विद्यालय के कुल छात्रों की संख्या 600 है, उनमें लड़के व लड़कियों का अनुपात 13 और 9 है। कुछ दिनों बाद 30 लड़कियां विद्यालय में आ गई। तो सुनो भाई, बॉयज और गर्ल्स के बारे में आपको बोला गया है, बॉयज गर्ल्स और आप साइड में बोल सकते हो साहब इनका टोटल, टोटल जो है वो 660 है, और बॉयज और गर्ल्स का जो अनुपात है वो आपका तेरह अनुपात नौ है। तेरह और नौ कितना हुआ, 22। फिर क्वेश्चन ने बोला कुछ दिनों बाद 30 लड़की विद्यालय में और आ गई। अब देखो 30 लड़कियां और आ गई, इसका मतलब लड़कियों वाले केस में आप 30 लड़की और ऐड कर दिए, 30 लड़कियां और आ गई पर कुछ लड़के चले गए।
कुछ लड़के चले गए तो यहाँ से एक्स लड़के चले गए, तो उसके बाद लड़के व लड़कियों का अनुपात छह अनुपात पांच हो जाता है। लड़के व लड़कियों का अनुपात छह अनुपात पांच हो जाता है। तो बताओ विद्यालय से जाने वाले लड़कों की संख्या क्या है? आपसे इस एक्स का नंबर पूछा गया। तो अब एक बात बताओ, इस क्वेश्चन को हल करने के लिए एक आपके पास प्रॉपर हिंट है। आपने बोला कि टोटल 22 यूनिट है और इस 22 यूनिट की वैल्यू 660 है, तो भाई एक यूनिट की वैल्यू आपकी कितनी आएगी? 30 रुपए। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आई आपकी? 30। जब एक यूनिट की वैल्यू 30 आई तो इस 30 के आधार पर आपने बोला क्या 13 को जब 30 से गुणा करेंगे तो तेरह तीन उनतालीस, तीन सौ नब्बे तो लड़के हैं, और जब 30 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप बोलेंगे 270 लड़कियां हैं। इन जब दोनों को अपन जोड़ते हैं तो इन दोनों को जोड़ने पर आपका जो टोटल सम आ रहा है, आपका टोटल सम कितना निकल के आ जाएगा बोलो? 660 निकल के आ जाएगा। क्या आपको ये बात क्लियर? अब मेरी पूरी बात सुनो। अब 270 में जब 30 जोड़ा तो भाई 270 में जब 30 जोड़ोगे तो 270 में 30 जोड़ने से कितना आएगा? 270 में 30 जोड़ने से आपका डेटा निकल के आएगा 300। 270 में 30 जोड़ने पर डेटा कितना निकल के आया? 300। ठीक है, अब 300 और यहां 390 में से कुछ लेस होना है, लेस होने के बाद डेटा 6 के रेशियो में आना है। अब 6 के रेशियो में आने के लिए अब आपसे क्वेश्चन ने पूछा, बताओ यहां लड़के कितने कम करें कि आपका रेशियो 6 में हो जाए। तो देखो आप चाहो तो आगे ऑप्शन से पुट कर दो, जैसे कि बोला कि 50 लड़के रिलीव हुए, भाई 50 यहाँ रखोगे तो 340 आएगा, 340 रखने पर ये डेटा मैच नहीं करेगा। यदि आप यहाँ रखो कितना 30, तो देखो यदि x की वैल्यू आप 30 पुट करते हो, पुट बाई ऑप्शन, यदि x की वैल्यू आप 30 पुट कर दियो तो 390 में से 30 माइनस किया तो भाई 360 आया, और 0 से 0, 6 6 36 और 6 पंजो 30, और इस प्रकार आपका अनुपात छह अनुपात पांच जो आपको दे रखा है वो 30 की कमी के बाद में दे रखा है, और इस प्रकार इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपका सी आंसर आ जाएगा। C answer is the right answer. तो सबसे पहले तो आपको ये बात समझनी चाहिए और फिर देखनी चाहिए, इस बात को हमने देखते हुए ये कर लिया। ठीक है, चलो इस क्वेश्चन को आप नोट करो, और यदि कोई आप बोलते हो सर पुट बाई ऑप्शन नहीं करें तो क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करेंगे, तो देखो बहुत सिंपल बात है। यदि पुट बाई ऑप्शन आप नहीं करना, नहीं समझ में आ रहा, तो देखो 390 में से क्या घटाएं, आप लिखोगे x, इधर को आपको पता लग ही गया कि आपके पास जो 270 थे उस 270 में कितना ऐड कर दिया, 30, और ऐसा करने पर यह अनुपात कितना हो गया, छह अनुपात पांच। बस इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, आपका x का मान आ जाएगा। और यदि इसको कैलकुलेट नहीं कर पा रहे तो आप ऐसे ऑप्शन से पुट कर दो, आप यहाँ से आंसर निकाल सकते हो। बेटर अप्रोच तो भाई ऑप्शन से पुट करना ही है, ठीक है। चलो आप इसको लिख लीजिए, फिर हम इसके आगे आगे कंटिन्यू करेंगे। यदि किसी भी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत है तो आप पूछ सकते हो। नेक्स्ट पढ़िए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन को सोल्व करो। क्वेश्चन ने बोला कि ए और बी, ए और बी की आय का अनुपात जो है वो बी और सी की आय का अनुपात दो तीन अनुपात दो है। इसका मतलब क्या हो, जितना ए बी का रेशियो है उतना ही रेशियो आपका किसका है, बी और सी का। अब बी और सी का उतना ही रेशियो है तो देखिएगा आप क्वेश्चन को ऐसे पढ़ लो, ए बी और सी, ए बी सी आपका तीन और दो, और अगेन आपने बोला तीन और दो, ये दो है तो ये दो पर एंड कर दिया, ये तीन है तो ये तीन पर कर दिया। सबसे पहले तो आप डेटाओं को मैनेज करना सीखिए। अब भाई जब डेटाओं को आपने मैनेज कर लिया तो अब आप इसके आगे बढ़िए। इसके आगे जब बढ़ते हो तो बेटा तीन को तीन से मल्टीप्लाई करो नौ, तीन को दो से मल्टीप्लाई करो छह, और दो को दो से मल्टीप्लाई करो चार। ये आपका अनुपात आ गया नौ, छह और चार। अब क्वेश्चन को आप और आगे बढ़ते हैं। यदि ए की आय, यदि ए की आय तिहाई भाग सी की आय के चौथाई भाग से एक हजार अधिक है। अब ए की आय आपकी नौ रुपए है। अब आप जैसे क्वेश्चन ने बोला वैसे पढ़ो। इसने बोला आय का कौन सा भाग, तिहाई भाग, तो आप इस तिहाई भाग को एक बटे तीन से गुणा करो, जिसका रिजल्ट आया तीन रुपया। फिर बोला सी की आय के चौथाई भाग से, सी की आय ये रही, इसकी आय का चौथाई भाग लिया, चौथाई भाग कैलकुलेट किया तो एक रुपया आया, से एक हजार रुपये अधिक है। अब आपने इन दोनों का डिफरेंस लिया, जैसे आपने इन दोनों का डिफरेंस लिया वो आपका दो यूनिट आया। अब ये दो जो यूनिट है वो आपको क्वेश्चन ने क्लियर बोला है कि एक हजार रुपए के बराबर है, तो आपने फिर बोला कि दो यूनिट एक हजार रुपए के बराबर है, तो बताओ एक यूनिट किसके बराबर होगी? तो आप बोलोगे सर एक यूनिट पांच सौ रुपए के बराबर। अब एक यूनिट जब पांच सौ रुपए के बराबर होगी तो बताओ बी की आय कितनी है रुपए के अंदर। अब भाई बी की आय आपसे पूछी है तो ये बी की आय आपकी दे रखी है छह रुपए, और बी की आय जब छह रुपए दे रखी है तो बी की आय छह, और छह को गुणा करना है आपको पाँच सौ से। तो भैया छह इंटू पाँच सौ किया, आपने बोला कि सर बी की जो आय है वो आपकी तीन हजार रुपये है, और तीन हजार रुपये आपके कौन से ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में। तो A option is the right answer. तो फटाफट इस क्वेश्चन का आप आंसर नोट करें, फिर हम बढ़ेंगे अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जल्दी से नोट कीजिए। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब जैसे कि आप इस क्वेश्चन को पढ़ते हो तो क्वेश्चन में क्या बोल रखा है, ए और बी सोने और तांबे के दो मिश्र धातु है। हमने एक मिश्र धातु लिया ए और एक मिश्र धातु लिया बी, जिसमें आप साफ साफ इसने बोला कि सोना और तांबा, गोल्ड और टिन, फिर यहां बोला गोल्ड और टिन, ये अनुपात सात अनुपात दो है और ये अनुपात सात अनुपात ग्यारह है। तो पहले तो आपको दोनों लाइनें क्लियर। फिर बोला कि मिश्रित करके बनाए गए यदि एक तीसरा मिश्र धातु सी बनाने के लिए उन मिश्र धातुओं को बराबर मात्रा में पिघलाया जाए। साफ साफ एक पॉइंट लिख रखा है, बराबर मात्रा में पिघलाना। तो भैया इनको मिलाकर आपने एक तीसरा सॉल्यूशन बनाया और उस सॉल्यूशन का नाम रखा सी, और यहाँ फिर अगेन गोल्ड एंड टिन की आपने अगेन बात की है। अब भैया जैसे गोल्ड टिन की बात की है, इसने बोला कि इन दोनों की मात्रा बराबर होनी चाहिए। यहां तो इन दोनों का सम आ रहा है नौ और यहां इन दोनों का सम आ रहा है आपका अट्ठारह। अब आप खुद देखें क्या ये बराबर है, तो बराबर तो नहीं है। तो सबसे पहले आपको बराबर बनाना पड़ेगा। भाई जब इसको तुम बराबर बनाओगे तो टू से मल्टीप्लाई करोगे, और जैसे ही आपने टू से मल्टीप्लाई किया तो ये हुआ चौदह और ये हुआ आपका चार, ये ऑलरेडी आपका अट्ठारह है और ये आपका अट्ठारह हो चुका। तो मात्रा इनकी बराबर हुई कि नहीं हुई? अब तुम बताओ, जब कोनो दोनों सॉल्यूशन को आप मेल्ट करके सिंगल सॉल्यूशन में जब कन्वर्ट करने जा रहे हैं तो जो तांबा है वो तो तांबा ही रहने वाला है और जो गोल्ड है वो गोल्ड रहने वाला है। इस बात से तो आप एग्री हो? तो देखिएगा यहां आपका गोल्ड फोर्टीन है और यहां आपका गोल्ड सेवन है, यहां आपका टिन फोर है और यहां आपका टिन ग्यारह है। तो चौदह और सात आपका इक्कीस और ग्यारह और चार आपका पंद्रह, तो तीन सात इक्कीस और तीन पंजो पंद्रह। इस प्रकार आपका अनुपात मिलाने के बाद सी वाले सॉल्यूशन के अंदर सात अनुपात पाँच हो जाएगा और सात अनुपात पाँच हमारे कौन से ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में, क्योंकि इसने सोना तथा तांबा पूछा है। यदि तांबा तथा सोना पूछता तो आपका ए ऑप्शन होता, पर ए ऑप्शन गलत है क्योंकि ए ऑप्शन में तांबा और सोने का अनुपात दिया गया है। ठीक है, तो चलो बेटा इसको लिखिए, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब इस क्वेश्चन में क्या बोला, इस क्वेश्चन को पढ़िएगा, देखिएगा। इस क्वेश्चन में बोला कि एक थैले में 145 रुपए है, जिसमें एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसा, एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसा, टोटल जो रुपए हैं वो आपके टोटल रुपए हैं एक सौ पैंतालीस रुपए। पहले तो आप ये पॉइंट क्लियर करो। अब एक बात बताओ, उसने बोला कि सिक्के के रूप में तीन, पांच और सात रखे हुए हैं, इसके तीन सिक्के, इसके पांच सिक्के, इनके सात सिक्के, ये है इनके सिक्कों का अनुपात। अब भाई ये सिक्कों का अनुपात है, तो अब क्वेश्चन को आप और पढ़ने की कोशिश करो। मतलब बोल रहा है एक रुपए के तीन सिक्के हैं, पचास पैसे के पांच सिक्के हैं और पच्चीस पैसे के सात सिक्के। अब तुम बताइए, एक रुपए से यदि तीन सिक्के हैं तो कलेक्शन कितने का आएगा आपका, तीन रुपए का। तो तीन रुपए को आप बोल दो तीन सौ पैसे का आएगा, राइट। अब दो पचास पैसे इंटू पांच, तो यहां से कितना पैसा आएगा, आपने बोला सर ढाई सौ पैसा आएगा। और पच्चीस इंटू सात, सात पंजो पैंतीस और सात दूना चौदह, तीन सत्रह, एक सौ पिचहत्तर पैसा आएगा। इनसे जितना पैसा मिलना था हमने वो कलेक्ट कर लिया। अच्छा, अब हमारे अकॉर्डिंग टोटल पैसा कितना मिलेगा ये भी तो कैलकुलेट करें। तो भैया एक पांच तो आपका ये आ गया, सात और पांच बारह और दो दो चार और तीन सात, सात सौ पच्चीस पैसा आपने कलेक्ट किया। बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना रुपया था, एक सौ पैंतालीस रुपये। तो आप बोलोगे सात सौ पच्चीस यूनिट जो है वो आपकी चौदह हजार पांच सौ पैसे के बराबर है, क्योंकि वो एक सौ पैंतालीस रुपये है और ये पैसे है, तो आपको यूनिट तो सेम करनी पड़ेगी। तो क्वेश्चन बोला एक रुपये वाले सिक्कों की संख्या क्या है, एक रुपये वाले सिक्कों की संख्या आपसे पूछा है, तीन यूनिट की वैल्यू। तो अब आप पहले इसको काट लीजिए, ठीक है। तो देखो काटते हैं, पच्चीस दूनी पचास, अब पच्चीस नौ दो सौ पच्चीस, राइट। अब यह काटते हैं, पच्चीस पंजो एक सौ पच्चीस, कितना बचा बीस, और पच्चीस आठ दो सौ, अगेन उनतीस दूना अट्ठावन, इसका मतलब ये हुआ कि एक यूनिट जो है वो आपकी 20 के बराबर है, और या एक पैसे की, एक रुपए के सिक्कों की संख्या आपसे पूछी गई है तो एक रुपए के सिक्कों की संख्या बराबर। अब भाई जब एक रुपए के सिक्कों की संख्या आप निकालोगे तो तीन यूनिट की आप वैल्यू पूछना चाह रहे हो तो 20 को तीन से गुणा करेंगे और 20 दिया 60 सिक्के आपके आ जाएंगे। इस प्रकार आपके क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो 60 आएगा, और 60 हमारे कौन से क्वेश्चन में है भाई, 60 हमारे है आपके कौन से ऑप्शन में, ए ऑप्शन। तो A option is the right. अच्छा राम टांग, हेलो सर, हाँ जी गुड, फ्री हो अभी? मनीषा अवस्थी 60, ठीक है चलो, तो 60 आंसर आ चुका है। किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन, यदि कोई भी डाउट है तो बेटा पूछिए, कोई कंफ्यूजन किसी प्रकार का नहीं रहना चाहिए। चलो अब हम और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहना चाह रहा है, आप क्वेश्चन को फिर समझना। साफ साफ बोला है कि तीन सौ छियासठ रुपए एबीसी में इस प्रकार बांटे जाते हैं। मतलब ये तो क्लियर है कि एबीसी को कुल मिलाकर तीन सौ छियासठ रुपए आपको देने हैं। पहला लाइन तो क्लियर है, इस पूरे लाइन की शॉर्ट लाइन तो यही है, ठीक है। अब आगे बढ़ो, ए को बी तथा सी से मिलाकर मिलने वाली राशि का एक बटे दो के बराबर, ए को जो धन मिल रहा है बी और सी को मिलने वाली राशि का एक बटे दो, एक बटे दो का मतलब क्या है, आधा। यदि बी और सी को दो रुपया मिलेगा तो ए को मिलेगा एक रुपया। क्या आपको ये बात क्लियर है? अब यदि आप इस क्वेश्चन की लाइन को स्क्रिप करके आगे भी बढ़ते हैं तो लास्ट में क्वेश्चन ने क्या पूछा है, ए का भाग। अब भाई इस क्वेश्चन ने जब आपसे ए का भाग पूछा है तो अब आप समझने की कोशिश करना, ये भी तो ए का पर्सनल डेटा है और ये बी सी का है, इन दोनों को यदि ऐड करते हैं तो आपके पास निकल के आता है तीन यूनिट, मतलब इन दोनों को, तीनों को मिलाकर तीन रुपए खर्च होने चाहिए, जो कि क्वेश्चन में तीन सौ बाईस रुपए के बराबर, तीन सौ छियासठ रुपए के बराबर। तो इससे एक हिंट का पता लगा कि तीन यूनिट जो है उसकी वैल्यू तीन सौ छियासठ रुपए है, तो एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी? तो भाई जब एक यूनिट की वैल्यू निकालोगे तो तीन सौ छियासठ बटे तीन एक सौ बाईस रुपये होगी। अब आपसे पूछा गया है ए का धन क्या होगा। जब ए का धन आपसे पूछा है, ए का धन होगा एक यूनिट, और एक यूनिट की वैल्यू आपकी ऑलरेडी एक सौ बाईस रुपये आई है, और एक सौ बाईस रुपये आपके कौन से ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में। तो ध्यान रखो आगे की जो लाइन है वो तब काम आती जब क्वेश्चन ने बी या सी में से किसी का धन पूछा होता, ठीक है। तो फटाफट इस क्वेश्चन को आप नोट करो, यदि कोई भी कंफ्यूजन है तो क्लियर करो, जल्दी से नोट कर लीजिए, कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए।
चलो लिख लिया, अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो आराम से पढ़ते हैं। क्वेश्चन है बोला ए बी से साठ परसेंट अधिक है, ए बी से साठ परसेंट अधिक है, बी को सौ रुपए दो, इसको एक सौ साठ रुपए दो, हो गया काम। जबकि बी सी से बीस परसेंट कम। अब बी का कंपेरिजन सी से हो रहा है, यदि सी को सौ रुपए दोगे तो इसको अस्सी रुपए दोगे, तभी तो बीस परसेंट कम होगा। अब आप एक बात बताओ, जब ये बात आपको क्लियर मिल गई तो अब आप देखिएगा यहां रेशियो उनका आठ और पांच आ रहा है। यदि आप यहां रेशियो देखकर चलोगे तो आपका यहां दो चार और पांच आ रहा है। तो आज की तारीख में आपके एबीसी का जो अनुपात आ रहा है वो कुछ इस प्रकार आ रहा है। एक तरफ तो डेटा आया आपका आठ और पांच और एक तरफ डेटा आपका आया चार और पांच। और मेथड आपको अच्छी तरह से पता है, यहाँ पांच है तो यहाँ पांच भरोगे और यहाँ चार है तो आप चार भर दोगे। क्वेश्चन ने पूछा है ए और सी का रेशियो क्या होगा। भाई ए और सी का रेशियो पूछा है तो आठ चौका बत्तीस रुपया तो ए का होगा, और बत्तीस के अकॉर्डिंग चले तो भैया तीन ऑप्शन तो गलत है, एक ही ऑप्शन सही जा रहा है। और यदि पांच को पांच से गुणा करेंगे तो पच्चीस आएगा। तो ये तो हम पहले डिसाइड कर चुके थे ऑप्शन से कि ए और सी का जो अनुपात है वो ए और सी का अनुपात बत्तीस अनुपात पच्चीस हो जाएगा, जो कि आपके पहले ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में। तो A option is the right answer. चलो हाँ बिल्कुल ए आएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे और बढ़ते हैं। एबीसी ने एक हजार पचास रुपए खर्च किए, ए बी और सी ने एक हजार पचास रुपए खर्च किए और ए का भाग बी तथा सी के भाग का दो बटे पांच भाग है। ए का भाग बी तथा सी के भाग का दो बटे पांचवा भाग है। जैसे बोला वैसे दो बटे पांच लिख दिया। अब तुम एक बात बताओ, अब बोला ए का भाग क्या होगा, तो भाई ये पिछला ही तो क्वेश्चन है, यहाँ एकदम बस केवल केवल आपका डेटा चेंज किया। तो अब आप सुनो, दो और पांच को जब आप जोड़ोगे तो एबीसी का टोटल आएगा, वो कितना यूनिट आएगा, सात यूनिट। और इस सात यूनिट की जो वैल्यू दी गई है वो इस क्वेश्चन में कितनी दी गई है, एक हजार पचास। तो आप क्या बोलेंगे कि सेवन जो यूनिट है वो आपके एक हजार पचास रुपए के बराबर है। तो एक यूनिट किसके बराबर होगा, तो एक यूनिट एक हजार पचास में सात का भाग दे दो भैया, एक सौ पचास रुपए के बराबर होगा। ये एक सौ पचास एक यूनिट का वैल्यू है और एक यूनिट का वैल्यू है तो आपसे पूछा ए का धन, तो ए का धन पूछा है तो ए का जो धन है वो हमारे पास दो यूनिट है, और दो यूनिट की वैल्यू जब निकालोगे तो आप 150 को दो से मल्टीप्लाई कर दोगे, तो इस प्रकार आपका क्वेश्चन जो होगा उसका सॉल्यूशन जो आएगा वो आपका आएगा B option. B option is the right. तो इस प्रकार इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो बी है। तो बी देखते हैं कितने बच्चों का है बी। मनीषा बस्ती बिल्कुल सही है, बी आंसर। चलो आगे बढ़ते हैं। दो समान गिलास एक बटे तीन भाग और एक बटे चार भाग दूध से भरे हुए हैं, तो आप समझने की कोशिश करना। एक गिलास तो आपका ये रहा और एक गिलास ये रहा, इसमें एक बटे तीन भाग दूध से भरा हुआ है और इसमें एक बटे चार भाग आपका दूध से भरा हुआ है। और उन्हें ऊपर तक पानी से भर देने के बाद, अब सुनो, अब इनको जब पानी से आप भर रहे हो तो तीन में से एक भाग आपका मिल्क का है, तो भाई वाटर का कितना आएगा, दो बटे तीन, तीन में से एक कम कर दो तो दो बच गया। और यहां आप जब देखोगे तो क्या बोलोगे, तीन बटे चार, ये मिल्क का है तो ये डेटा किसका आ गया, वाटर का, क्योंकि उसने बोला कि शेष भाग को कंप्लीटली आपको वाटर से भरना है। तो फाइनली इनके बीच में रेशियो देखा जाए तो दो अनुपात एक है और यहां अनुपात देखा जाए तो तीन अनुपात एक, राइट। अब क्वेश्चन ने क्या बोला कि दोनों गिलासों के मिश्रण को एक टब में मिला दिया गया और इस मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा। अब भाई इस क्वेश्चन में कहीं नहीं बोला कि दोनों को समान अनुपात में मिलाए, तो आपको इसमें जो जैसा है उसको वैसे लिखना है। तो अब आपसे दूध और वाटर का पूछा है, तो देखिएगा पहले भाग में दूध है एक बटे तीन भाग और दूसरे भाग में दूध है एक बटे चार भाग। पहले वाले में दो बटे तीन और दूसरे वाले में तीन बटे चार। एलसीएम जब लोगे आपका बारह आ जाएगा, यहाँ चार प्लस तीन आ जाएगा, यहाँ आपका एलसीएम अगेन बारह आ जाएगा आठ, और ये आपका चार तीन बारह के हिसाब से नौ, तो सात बटे बारहवा भाग और यहाँ आपका सत्रह बटे बारह भाग। तो इस प्रकार आपके इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपका आंसर हुआ सात और सत्रह। सात और सत्रह हमारे कौन से ऑप्शन में है, B option. B option is the right. तो क्या आपको क्वेश्चन क्लियर, कोई कंफ्यूजन किसी प्रकार का? तो यदि कोई भी डाउट है तो आप लिखिएगा, कंफ्यूजन है तो पूछिएगा, और बार बार समझने के लिए एक ही फॉर्मूला है कि बार बार देखिएगा, क्योंकि ये तो एक्सेस तुम्हारे पास है भाई, आराम से आप वीडियो को एक बार नहीं दस बार देख सकते हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो।
नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है, किसी कारखाने में एक व्यक्ति द्वारा किए गए उत्पादन का तैंतीस सही एक बटे तीन दूसरे की द्वारा व्यक्ति द्वारा किए गए उत्पादन के पचास परसेंट के बराबर। तो सुनो भाई, पहले व्यक्ति के द्वारा तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट जो है दूसरे व्यक्ति के द्वारा किए गए पचास परसेंट के बराबर है। पहले तो हमें ये लाइन को समझना पड़ेगा कि भैया ये लाइन क्या कहा गया है। तो जब फर्स्ट लाइन आपको समझ में आई तो परसेंटेज वाली बात तो हटाई दो आप। अब यहाँ आप इस थोड़ा सा जब कैलकुलेट करेंगे तो ये हंड्रेड बाई थ्री हो जाएगा, और जब यहाँ हम इसकी बात करेंगे तो ये फिफ्टी चल रहा है। तो फिफ्टी से हंड्रेड टू टाइम कैंसिल आउट, और यदि हम ए अपॉन बी की बात करें तो भैया ये टू बाई थ्री उल्टा हो जाएगा, तो ये थ्री अपॉन टू हो जाएगा। तो शुरू की दो लाइनों का मतलब तो ये हुआ। आगे क्या बोला है, यदि दूसरा व्यक्ति प्रतिदिन पंद्रह सौ पेज बनाता है। अब भाई तुम देखो दूसरे व्यक्ति को अपने यहाँ किस नाम से डिनोट किया है, बी के नाम से। अब इस दो यूनिट की वैल्यू बोल रहा है कि पंद्रह सौ पेज है, तो एक यूनिट की वैल्यू आपकी साढ़े सात सौ पेज आएगी, राइट। क्योंकि पंद्रह सौ में किसका भाग दे देंगे हम, दो का भाग दे देंगे। अब क्वेश्चन ने बोला कि बताओ पहला व्यक्ति प्रतिदिन कितना पेज बनाएगा। पहले व्यक्ति के पास तो तीन यूनिट है, तो ए द्वारा बनाए गए पेज, ए द्वारा बनाए गए पेज कितने हैं, तो भाई बनाए गए पेज जब आप निकालोगे तो आप तीन को सात सौ पचास से गुणा करेंगे, तो इस प्रकार आपका जो आंसर निकल के आएगा वो बाईस सौ पचास पेज आएगा। और बाईस सौ पचास हमारे कौन से ऑप्शन में है, हमारे डी ऑप्शन में। तो D option is the right answer. ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से बीस परसेंट अधिक है। अब तुम भाई बॉयज और गर्ल्स के बारे में यदि बात कर रहे हैं तो इसने साफ साफ बोला है कि लड़कों की संख्या बीस परसेंट अधिक से, से अधिक है लड़कियों की संख्या लड़कों से। अब लड़कों से बीस परसेंट अधिक है, यदि ये सौ होगी तो ये एक सौ बीस होगी, ये तो डैम श्योर हो गया। और यदि इनकी सीधी सीधी अनुपात की बात करें तो बोलो पांच अनुपात छह हो गया। पहली लाइन तो ये क्लियर है। इस क्लास में कुल छियासठ विद्यार्थी है। अब तुम बताओ तुम्हारे हिसाब से कुल कितने विद्यार्थी है, ग्यारह। और ग्यारह यूनिट की जो वैल्यू दी गई है वो क्वेश्चन में कितनी दी गई है, वो आपको दी गई है छियासठ। अब जब ग्यारह यूनिट की वैल्यू आपको छियासठ दी गई है तो आप एक बात बताओ एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी, एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी, छियासठ में ग्यारह का भाग दिया, एक यूनिट की वैल्यू होगी छह। ठीक है, यदि क्लास में चार और लड़कियां भर्ती कर ली जाए, अब तुम देखो मेरी बात समझो, बॉयज और गर्ल्स। बॉयज जो है एक यूनिट की वैल्यू छह है, तो भाई पांच को आप छह से गुणा कर दो तो बॉयज की संख्या तो तीस होगी। अब लड़कियों में आप छह को छह से गुणा कर दो, लड़कियों की संख्या छत्तीस होगी। यदि क्लास में चार लड़कियां और भर्ती कर ली जाए तो भाई चार लड़की और ऐड कर दो, छत्तीस और चार कितना हो गया चालीस। तो लड़के व लड़कियों का अनुपात क्या होगा? तो लड़के व लड़कों का अनुपात आपका निकल के आएगा तीन और चार। तीन और चार आपके कौन से अनुपात में है, कौन से ऑप्शन में है? बी ऑप्शन में। तो B option is the right answer. ठीक है, चलो अब हम और आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पर जब आप बात करेंगे तो चौसठ सौ रुपये तीन कारीगरों में तीन बटे पांच, दो और पांच बटे तीन के अनुपात में बांटे गए, तो द्वितीय कारीगर का कितना भाग निकल के आएगा? तो सबसे पहले एक काम कीजिए, आप ये जो एबीसी लिखा हुआ है, पहले इस फ्रैक्शन वाले डेटा को आप एक नॉर्मल डेटा में कन्वर्ट कीजिए। अब तुम एक बात समझो, नीचे आपको एक जगह पांच दे रखा है और एक जगह तीन दे रखा है, तो रेशियो क्या कहता है कि डेटा कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। यदि डेटा फ्रैक्शन में दिया गया है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप उसका क्या लीजिए, एलसीएम लीजिएगा। अब देखो पांच और तीन का जब बेटा आप एलसीएम लोगे तो बहुत सिंपल बात है कि पांच और तीन का एलसीएम पंद्रह आएगा, और इस एलसीएम से मल्टीप्लाई करने से फायदा ये है कि फ्रैक्शन का डेटा आपका हट जाएगा। तो ये तो डेटा हुआ आपका नौ, ये हुआ आपका पंद्रह दूना तीस और तीन पांच, और ये हुआ आपका पच्चीस। ठीक है, अब क्वेश्चन ने बोला कि तीनों को छह हजार चार सौ रुपये में डील की गई है, तो भाई आप तीनों को जोड़े, पच्चीस और नौ चौंतीस और तीस, चौसठ यूनिट हुई, और इस चौसठ यूनिट की जो वैल्यू दी गई है वो चौसठ सौ रुपये दी गई है। तो जब चौसठ यूनिट की वैल्यू चौसठ सौ है तो एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी? तो आप बोलोगे सर एक यूनिट की वैल्यू तो सौ हो जाएगी। तो बोला गया कि द्वितीय कारीगर जो है वो कितना पैसा गेन करेगा? द्वितीय कारीगर तो ये रहा। आप द्वितीय कारीगर में बी का आप बात करोगे तो बी का जो धंधा निकल के आएगा तीस इंटू सौ निकल के आएगा, और तीस इंटू सौ के हिसाब से आपके जो पेच बनेंगे, जो पैसा लगेगा वो ए को मतलब द्वितीय कारीगर को तीन हजार रुपये उस चौसठ सौ रुपये में से मिलने वाले। तो आपको इस पॉइंट में कोई कंफ्यूजन है तो पूछेगा, कोई डाउट किसी प्रकार को? अशोक डी ऑप्शन, हाँ भाई डी ऑप्शन ही आएगा। प्रवीण डी, बिल्कुल D option is the right. चलो अब हम और आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, देखो ये भी वही पैसे वाला क्वेश्चन जो कि अपने आप में एक इंपॉर्टेंट है। अब क्वेश्चन ने क्या कहा कि नब्बे रुपए तो की तो कुल राशि है, मतलब जो टोटल अमाउंट है वो तो आपका है नब्बे रुपया।
अब बोला कि इसमें 50 पैसे, 25 पैसे और 10 पैसे, ए बी और सी, 50 पैसे, 25 पैसे और 10 पैसे के जो सिक्के हैं, इन सिक्कों का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात पांच है। अब भाई एक बात बताओ, जब सिक्कों का अनुपात आपको दो तीन पांच दिया है तो ये तो कोइंस का रेशो है, और ऊपर डेटा दिया है आपको अमाउंट का, तो आपको अमाउंट में कन्वर्ट तो करना ही पड़ेगा डेटा। अब जैसे आप अमाउंट में कन्वर्ट करोगे तो यहां से आपको मिलेगा सौ पैसा, यहां जब आप अमाउंट में कन्वर्ट करोगे तो यहां मिलेगा आपको पिचहत्तर पैसा, और यहां कन्वर्ट करोगे तो यहां मिलेगा आपको पचास पैसा। इन तीनों को जोड़ने पर सात पांच बारह, आप बोलोगे दो सौ पच्चीस पैसा टोटल मिला। टोटल पैसा मिला कितना? दो सौ पच्चीस। अब आप सुनो, यहां आपको टोटल रुपया कितना मिला? नब्बे। तो यहां से क्लियरिटी तो मिली, क्या दो सौ पच्चीस जो पैसा है वो नब्बे रुपए के बराबर है, और रुपए को आपने गुणा कर दिया सौ से, मतलब रुपए की जगह क्या रख दिया सौ, तो सौ पैसे मतलब नौ हजार पैसे। तो आप एक यूनिट की वैल्यू निकालोगे तो भाई एक यूनिट की वैल्यू के लिए नब्बे into hundred divide by two twenty five करेंगे, तो बनी बनाई बात है, आप पंद्रह छह नब्बे, नहीं पंद्रह से क्यों काटे, अपन सीधा पच्चीस से काट देते ना, ये लो पच्चीस चार सौ, पच्चीस नौ दो सौ पच्चीस और नौ को काटा दस बार, तो एक यूनिट जो है वो आपकी चालीस की आ गई। अब क्वेश्चन ने बोला कि पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या क्या है, तो पच्चीस पैसे की सिक्कों की संख्या कितनी है? पांच। तो भाई पांच यूनिट की वैल्यू पूछ रहा है, तो पांच यूनिट की वैल्यू पूछा तो चालीस को किससे गुणा कर दो? पांच से, और चालीस को जब पांच से गुणा कर दोगे, अच्छा सॉरी पच्चीस पैसे की तो तीन यूनिट है ना, तो तीन यूनिट की वैल्यू पूछ रहा है, तो तीन यूनिट की वैल्यू पूछ रहा है तो चालीस को तीन से गुणा कर दो तो एक सौ बीस सिक्के निकल के आ जाएगा। और एक सौ बीस सिक्के कौन से ऑप्शन में है? डी ऑप्शन में, तो D option is the right. यदि दस पैसे के लिए बोलता तो पांच से गुणा कर देते, और पचास पैसे के लिए बोलता तो आप दो से गुणा कर देते। तो क्वेश्चन को पढ़ना बहुत इजी है, वैसे आपको अप्रोच समझ में आना चाहिए। हाँ प्रवीण, अशोक, मनीषा, डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलो एकदम सही चल रहा है प्रोग्राम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो। एक सौ सत्रह रुपए को एबीसी में एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे चार के अनुपात में बांटा जाना था, पर हुआ क्या, गलती ये हो गई कि उनको बटे की जगह दो तीन चार के अनुपात में बांट दिया गया। तो इस प्रकार इनमें सबसे अधिक लाभ किसको हुआ? तो सुनो, आप पहले स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करना। ए बी और सी, यहां एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे चार।
यदि पहले आंकड़ों के आधार पर देखें तो सबसे कम किसको मिल रहा है, सी को मिल रहा है। बट जो गलती हुई, गलती के आधार पर आप देखें तो सबसे ज्यादा पैसा किसको मिल रहा है, वो भी सी को मिल रहा है। तो ये तो क्लियरिटी मिल गई, जो भी सबसे ज्यादा लाभ होगा वो किसका होगा, सी का होगा। अब सी का होगा भैया, दो ऑप्शन तो आपके गलत हो गए। अब आंसर सी के आंसर के अकॉर्डिंग अब क्वेश्चन को आपको आगे कैलकुलेट करना है। अब तुम पीछे पड़ो किसके, सी के। तो पहले ये तो देखो पहले पैसा कितना बांटा, तो आप दो तीन और चार का क्या लोगे, एलसीएम, जो कि आपका आया बारह। और जब इस आंकड़े के आधार पर चले तो छह चार और तीन इस अनुपात में पैसा बंटना, पर पैसा बटा किस अनुपात में, दो तीन और चार। तो सुनो, यदि गलती की आप बात करें तो एबीसी में वो छह चार तीन के हिसाब से तेरह यूनिट, और तेरह को कितने में बांटना है, एक सौ सत्रह, नौ। तो यहां नौ के हिसाब से सी को जो पैसा मिला वो सत्ताईस रुपए मिला। और सही बात यह है, मतलब ये तो सॉरी बात, ये तो गलत बात, सही बात तो ये थी। अब गलती जब हुई तो अब यही अनुपात आपका मिला दो तीन और चार, तो चार तीन सात और दो नौ, और नौ यूनिट की जो वैल्यू रखी गई एक सौ सत्रह रखी गई, तो भाई एक यूनिट की वैल्यू जो आई वो आपकी आई तेरह रुपये, और तेरह के हिसाब से जैसे चार को गुणा किया तो आपका निकल के आया बावन रुपये। अब आप ही बताओ भाई, यहाँ तो ये तो क्लियरिटी मिल गई ना, सत्ताईस रुपए की जगह कितने रुपए मिल गए, बावन। तो सी का यदि आप लाभ निकालोगे तो सी के लाभ के लिए आप बावन रुपए में से सत्ताईस को घटाओगे तो पच्चीस रुपए का बेनिफिट बेनिफिट निकल के आया। तो ये तो बी है और ये आपका पच्चीस है। तो इस प्रकार आपके इस क्वेश्चन का आंसर डी, तो D is the right answer कि सी को सबसे अधिक धन मिला। तो यदि यही पूछता कि धन किसको अधिक मिला तो हम देखते ही पहचान गए कि सी को मिला, पर क्वेश्चन ये था कि कितना मिला, तो आप उसके लिए डेटा को कैलकुलेट करेंगे। फायदा ये हुआ कि आपको ए और बी के धन पर काम नहीं करना पड़ा, वरना ए और बी के धन पर आप काम करते तो आपको यही कैलकुलेशन दो बार और करनी पड़ती। ठीक है, अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है वो देखिएगा आप। ए बी सी डी इस प्रकार है, विभाजित करते हैं ए और बी के भागों और बी और सी और सी और डी सबका अनुपात दिया गया है, ए बी सी और डी। ए बी का जो अनुपात है भाई वो है आपका दो और तीन, बी सी का अनुपात है वो है आपका चार और तीन, और सी और डी का अनुपात है वो आपका है दो और तीन। तो बताओ बी और डी के भागों का योगफल क्या होगा। पहले ए बी सी डी का अनुपात तो निकालें। अब अनुपात निकालना, तीन को देखकर यहाँ तीन फिल करोगे, यहाँ इस तीन को देखकर तीन फिल करोगे, यहाँ आपका चार आ जाएगा और यहाँ आपका डेटा दो आ जाएगा। सबसे पहले तो हमें ये देखना चाहिए कि कोई कॉमन डेटा कट रहा है क्या। भाई जब कॉमन सर्च करने चले ना तो कॉमन कुछ बन ही नहीं रहा, कॉमन जब कुछ बन ही नहीं रहा तो कॉमन कुछ कटेगा भी नहीं। अब कटेगा भी नहीं तो देखो चार दूने आठ, आठ दूने सोलह, तो एक अनुपात आया आपका सोलह, चार तीन बारह दूना चौबीस, ये बी का आया, ये नौ, नौ दूने अट्ठारह, ये आपका सी का आया, और नौ तीन सत्ताईस, ये आपका डी का आया। ये तो ए बी सी डी का पैसा आ गया। अब जब आपको ए बी सी डी का पैसा पता लग गया कि भाई ए बी सी और डी सोलह, चौबीस, अट्ठारह और सत्ताईस, तो सबसे पहले आप इन चारों को जोड़िए। जब चारों को जोड़ेंगे तो सात आठ पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस और छः पच्चीस, दो और दो चार और एक पाँच और दो सात, सात और एक आठ, एटी फाइव आया। अब एटी फाइव जो है वो आपके चौंतीस सौ रुपये के बराबर है। तो भाई एक यूनिट की वैल्यू कितने के बराबर होगी? तो अब आप बोलेंगे चौंतीस सौ में पिचासी का भाग दो, सत्रह पंजो पिचासी, सत्रह दूना चौंतीस और पाँच चौका बीस, चालीस के बराबर। आपसे बोला बी और डी का योगफल क्या होगा, तो देखो भाई बी ब डी का योगफल की बात चल रही है, तो देखिए बी का योगफल क्या है, बी का डेटा है चौबीस और डी का योगफल है सत्ताईस। इनको जब आप जोड़ेंगे तो इनका योगफल आएगा आपका इक्यावन, और इक्यावन को चालीस से गुणा करेंगे तो जो आपका निकल के आएगा आंसर वो है आपका दो हज़ार चालीस। और दो हज़ार चालीस हमारे कौन से ऑप्शन में है, हमारे ए ऑप्शन, तो A option is the right. तो उम्मीद रखता हूं कि आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो बेटा आज के सेशन में हमने कुछ नए नए क्वेश्चन देखे और उम्मीद रखता हूं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो इसी के साथ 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 हम आज का अपना सेशन जो है उसको करते हैं एंड, और आगे मिलेंगे अपन नए सेशन में एक नए पॉइंट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।